Good morning, dear students. Under the first unit and first chapter, today we shall continue with the topic that is modern and contemporary history main characteristics. आज का हमारा जो महत्वपूर्ण विषय है पहला चैप्टर आधुनिक तथा समकालीन इतिहास और इसकी मुख्य विशेषताएं। सबसे पहले बात करते हैं इंट्रोडक्शन की। मानव इतिहास लेखन में इतिहास के कालों को विभाजन करना एक महत्वपूर्ण समस्या रही है। इतिहास विभाजन के भिन्न-भिन्न प्रकार प्रचलित रहे हैं और इतिहासकारों ने समय के आधार पर, राजवंशों के आधार पर, सामाजिक व्यवस्था के आधार पर और साथ में शताब्दियों के आधार पर जो है वो इतिहास विभाजित किया है। लेकिन उनमें से कोई भी मत सर्वमान्य नहीं है या इतिहासकार ये कहें कि किसी भी एक मत को लेकर के जो है वो एक प्लेटफॉर्म पर नहीं आए, अर्थात सभी का अलग-अलग मत है। चूँकि इतिहास विभाजन इतिहास अध्ययन के लिए अत्यंत आवश्यक है। अलग-अलग काल में जो इतिहास का उल्लेख किया गया है, जो इतिहास की रचना की गई है और उन रचनाओं के आधार पर, उन समय के आधार पर, कालखंडों के आधार पर जो है वो इतिहास को विभाजित करना अत्यंत आवश्यक माना गया है। जैसे कि हम प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास, आधुनिक इतिहास, समकालीन इतिहास, इन सभी इतिहासों का जो है वो वर्णन करते आ रहे हैं, अध्ययन करते आ रहे हैं। इतिहास को जो विभाजन करने की परंपरा है उसका संक्षिप्त में मैं उल्लेख इंट्रोडक्शन में ही करना चाहता हूँ। सबसे पहले जो राजवंश हैं उसके आधार पर भी इतिहास का विभाजन किया जाता है। जैसे कि भारत की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमने गुप्त काल, मौर्य काल, हर्षवर्धन, सल्तनत काल, मुगल काल, ये राजवंशों के आधार पर जो है वो इतिहास को विभाजित किया है और उसका अध्ययन करते आ रहे हैं। इसी तरह से इंग्लैंड में भी यही परंपरा जो रही है। टेड्यूर काल या एलिजाबेथ का काल, जॉर्ज पंचम का काल, जॉर्ज सप्तम का काल, ये भी राजवंशों के ऊपर जो है आधारित था और यूरोप के अन्य देशों में भी और एशिया के अन्य देशों में भी राजवंशों के आधार पर इतिहास का विभाजन होता रहा है। जैसे कि चीन में आपने पढ़ा है, विशेष रूप से जो यहाँ पर मांचू वंश है, उनका जो शासन रहा था, बुर्बो वंश है, इनका शासन रहा था। चीन में के अतिरिक्त जापान में भी हमने अलग अलग राजवंशों के इतिहास को पढ़ा। तो ये राजवंशों के आधार पर जो इतिहास का विभाजन होता रहा है। दूसरा है संस्कृति व आर्थिक विकास के आधार पर जो इतिहास है, यानी विभिन्न जैसे कि पुनराजाग पुनराजागरण का काल है, ठीक है, या औद्योगिकरण का काल है, ये हम कह सकते हैं कि ये कल्चरल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के आधार पर जो है इतिहास को वर्गीकृत किया गया है। शताब्दियों के आधार पर जैसे कि सोलहवीं शताब्दी का इतिहास है, पंद्रहवीं शताब्दी का इतिहास है, या ग्यारहवीं शताब्दी का इतिहास है, बीसवीं शताब्दी का इतिहास है, ये शताब्दियों के आधार पर जो है विभाजन किया जाता है। लेकिन इसमें वैज्ञानिक तर्क कोई नहीं है कि शताब्दियों के आधार पर इतिहास को किस प्रकार जो है क्यों विभाजित किया जाए। नेक्स्ट है सामाजिक विकास के आधार पर, और ये आधुनिक समय में सबसे लोकप्रिय और सबसे सटीक विभाजन माना जाता है सामाजिक विकास के आधार पर, जिसमें कि हम प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास, आधुनिक इतिहास का विभाजन करते हैं और साथ में आज जिसे समकालीन इतिहास कहते हैं वो भी सामाजिक इतिहास के आधार पर ही, विकास के आधार पर ही वो विभाजन किया गया है। क्योंकि जो समाज है, समाज में जब आमूलचूल परिवर्तन होते हैं या समाज सामाजिक परिवर्तन होते हैं तो उन परिवर्तनों के साथ एक नया काल या नया युग जो है प्रारंभ माना जाता है। तो इसलिए ये सामाजिक आधार पर जो है इतिहास का वर्गीकरण करना, इतिहास का विभाजन करना उपयुक्त माना जाता है और सबसे सटीक जो है वो विभाजन माना जाता है। अब बात करते हैं यहाँ पर विशेष रूप से जो आधुनिक इतिहास है और समकालीन इतिहास है, चूंकि ये आपके आज का मुख्य टॉपिक है वक्तव्य का। तो आधुनिक इतिहास और समकालीन इतिहास, यहाँ ये जानना बहुत जरूरी है कि आधुनिक इतिहास क्या है, जिसे मॉडर्न हिस्ट्री कहते हैं। यद्यपि इतिहासकारों में अलग-अलग मत है और आधुनिक इतिहास एक संपूर्ण युग है, अर्थात हम ये कह सकते हैं एक बहुत बड़ा कालखंड है जो कि यूरोप में सोलहवीं शताब्दी के पश्चात शुरू हुआ, एशिया में अठारहवीं शताब्दी के पश्चात शुरू हुआ और इसी तरह से अमेरिका, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका, अलग-अलग महाद्वीपों में आधुनिक इतिहास का अलग-अलग काल रहा है। लेकिन यहाँ आपकी जानकारी के लिए ये जानना अत्यंत आवश्यक है कि आधुनिक इतिहास उस काल के इतिहास को कहते हैं जब जो मॉडर्नाइजेशन की जो तकनीक है, आधुनिकीकरण की जो तकनीकें हैं, वो समाज के अंदर, जीवन, मानव जीवन के अंदर जो है वो ईजाद हो चुकी थी, उनका प्रयोग जो है प्रारंभ हो चुका था और उस काल के इतिहास को लिखने के लिए विशेष करके पर्याप्त उपलब्ध संसाधन थे, पर्याप्त उपलब्ध जो है वो प्रमाण थे और उस तरह से जो उस इतिहास को लिखा गया है उसे आधुनिक इतिहास कहा गया है।
मैंने आपको कहा कि आधुनिक इतिहास की भी अलग अलग अवधि अलग अलग महाद्वीपों के अंदर अलग अलग देशों के अंदर रही है, क्योंकि आधुनिकता विभिन्न स्थानों पर भिन्न भिन्न समय में प्रारंभ हुई है। अब जो समकालीन इतिहास है, समकालीन इतिहास को लेकर के भी इतिहासकारों में एक मत नहीं है। लेकिन यहाँ आपकी जानकारी के लिए यह उल्लेख करना अत्यंत महत्वपूर्ण है कि समकालीन इतिहास से हमारा अभिप्राय उस काल से है जिसमें घटने वाली घटनाओं को इतिहासकार ने स्वयं देखा है, जिया है और भोगा है। उन की घटनाओं का अध्ययन करना जो है वो समकालीन इतिहास के अंतर्गत लिया जाता है। कुछ इतिहासकारों का मत है कि प्रथम विश्व युद्ध जो कि 1914 में प्रारंभ हुआ, वहाँ से लेकर के 1920 तक का जो इतिहास है वो समकालीन इतिहास माना जाता है, यानी 1914 से 1920 जबकि प्रथम विश्व युद्ध की जो अवधि रही थी। कुछ इतिहासकार कहते हैं कि 1917 की जो रूस की क्रांति थी, वहाँ से लेकर के 1945 तक जबकि द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ था, उस काल के इतिहास को जो समकालीन इतिहास कहते हैं। और कुछ इतिहासकारों का यह भी मानना है कि 1945 से जबकि प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध जो वो पूरा हो चुका था और द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात वर्तमान समय तक की जो घटनाएँ हैं उनका अध्ययन करना वो समकालीन इतिहास में लिया जाता है। कुछ इतिहासकार ये भी कहते हैं कि 1914 से 1945 तक, यानी प्रथम विश्व युद्ध से लेकर के रूस की क्रांति भी उसमें इंक्लूड की गई और विशेष करके इकोनॉमिक क्राइसिस भी उसमें इंक्लूड किया गया, द्वितीय विश्व युद्ध भी उसमें इंक्लूड किया गया, उस काल के इतिहास का अध्ययन करना समकालीन इतिहास कहते हैं। और कुछ इतिहासकार तो ये कहते हैं कि बीसवीं शताब्दी के इतिहास को ही समकालीन इतिहास कहा जा सकता है, क्योंकि इस काल का सुपरिभाषित स्वरूप है और विश्व चेतना तथा मानव जागृति का यह काल परिचायक रहा है। जियोफ्री बेरलोक्लफ जो है उन्होंने एक डेफिनेशंस दी हैं, उस डेफिनेशंस को आप जरूर जो है वो अपने आंसर में इंक्लूड कर लें। जेफरी बैरक्लफ ने क्या कहा है कि समकालीन इतिहास के आरंभ होने की निश्चित तिथि देना कठिन है, परंतु यह उस समय आरंभ हुआ जब कि वे समस्त समस्याएँ दिखाई देने लगी जिसका सामना संसार यथार्थ रूप में कर रहा है। ये डेफिनेशंस हैं, इसको आप अपने स्टडी में इंक्लूड कर लें, अपने नोट्स में इंक्लूड कर लें। अब अगर हम इसको आधुनिक इतिहास और समकालीन इतिहास को और कंक्रीट फॉर्म में जानना चाहें तो यहाँ आपकी जानकारी के लिए मैंने एक जो है वो डायग्राम दिया है, जो सोलहवीं शताब्दी के पश्चात जो आधुनिक इतिहास विभिन्न महाद्वीपों में प्रारंभ हुआ। आधुनिक इतिहास का ही एक छोटा सा भाग है समकालीन इतिहास। अर्थात आधुनिक इतिहास अपने आप में एक बहुत बड़ा कालखंड है और उसके एक छोटा सा भाग है समकालीन इतिहास। आधुनिक इतिहास एक पूरा भाग है और समकालीन इतिहास आधुनिक इतिहास का एक छोटा भाग है। विभिन्न खंडों में भिन्न भिन्न समय पर जो है वो आधुनिक इतिहास प्रारंभ माना जाता है और समकालीन इतिहास 1914 से आगे माना जाता है। अधिकांश इतिहासकार इस बात से सहमत है। आधुनिक इतिहास के जो नायक हैं उनसे हमारा दूर का नाता रहता है, अर्थात we are not very close associated और we are not very close associated with the hero of the modern history, क्योंकि ना तो हमने कभी उनको देखा है ना ही कभी हम उनसे संबंधित रहे हैं। लेकिन जो समकालीन इतिहास है, समकालीन इतिहास के जो नायक हैं उनमें से बहुत सारे नायक हो सकता है अभी भी जीवित हों और उनके साथ हमारा जो है घनिष्ठ संबंध स्थापित रहा हो। परिष्कृत और मूल्यांकन संभव है आधुनिक इतिहास का, क्योंकि आधुनिक इतिहास के जो एविडेंसेस हैं वो कंक्रीट एविडेंसेस रहे हैं और उन कंक्रीट एविडेंसेस के आधार पर आधुनिक इतिहास का मूल्यांकन करना भी संभव है। लेकिन अगर हम समकालीन इतिहास की बात करें तो समकालीन इतिहास अपरिष्कृत है, जो है अभी तक क्रिस्टलाइज नहीं है, रिफाइंड नहीं है और इसलिए इसका सटीक मूल्यांकन करना भी संभव नहीं है। ये जानकारी आपको होनी चाहिए ताकि आप आधुनिक इतिहास और समकालीन इतिहास का जो अंतर है उसको समझ सकें।